हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने education channel MAITREY EDUCATION HUB पे। आज हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि UPSC prelims and various state examination के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक Buddhism करने वाले हैं। आपको पता होगा कि UPSC prelims में on an average two to three question Buddhism से रिलेटेड होते ही होते हैं हर एक साल, और हर एक साल आपको कुछ ना कुछ उन क्वेश्चंस में नया देखने को मिलता होगा। आपको पता नहीं चलता होगा कि ये क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं। एक्चुअली ये जो क्वेश्चन है, मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन मैंने देखा है वो A.L. Basham की किताब से है, जबकि A.L. Basham का अगर आप किताब देखोगे तो बहुत ज़्यादा वॉल्यूमिनस है, बहुत ज़्यादा मोटी किताब है। उसे अगर आप पढ़ने जाओगे तो वो कोई कॉस्ट टू बेनिफिट रेशियो वो मेल नहीं खाता है, इसलिए बहुत सारे टीचर्स और स्टूडेंट्स उसको प्रीफर नहीं करते हैं। लेकिन उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और एक बार अगर आपने उसे हिम्मत कर कर अगर पढ़ लिया तो मेरी मानिए आपके Buddhism से क्वेश्चन कभी गलत नहीं होने वाले हैं। मैंने A.L. Basham जो बुक है उसे कंसल्ट करके ये नोट्स प्रिपेयर किया है और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट जो चीज़ है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसे मैंने इसमें सम्मिलित किया है, इसमें अटैच किया है। तो ये लेक्चर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसी भी स्टेट एग्जामिनेशन और UPSC examination के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ध्यान से सुनिए इस लेक्चर को। यहाँ पर हम मेनली क्या करेंगे, फोकस करेंगे Buddhism का वो एस्पेक्ट जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। बाकी जो डीप में अगर आपको कभी इसके बारे में जानना है तो मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहाँ पर जाकर आप हमें कॉल करें। और हम Buddhism ही नहीं, जितने भी जैसे कि इंडियन फिलोसफर हुए हैं, जैसे कि OSHO बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, उसके साथ साथ J.KRISHANMURTHI यानी कि जिद्दू कृष्णमूर्ति, और एक और उनके ही चेले माने जाते हैं U.G KRISHANMURTHI, उनके बारे में अगर आपको डिस्कस करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ UPSC prelims point of view से ये क्वेश्चन करने वाले हैं, ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए ये Buddhism में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले लाइफ इवेंट्स ऑफ बुद्धा, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग डिस्कस करेंगे उनके डॉक्ट्रिन्स के बारे में, फिर सेक्ट्स एंड सब सेक्ट्स कौन-कौन हुए हैं उसमें, जैसे कि महायान, हीनयान, वज्रयान, और जो उसके सब सेक्ट्स हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। इससे क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे गए हैं, UPSC 2020 में ही इससे क्वेश्चन पूछा गया था। टेक्स्ट जो रिलेटेड हैं Buddhism से रिलेटेड टेक्स्ट, उसके बारे में हम लोग डिटेल से जानेंगे। और साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ है, आपको पता होगा कि prelims में कभी-कभी ये टर्मिनोलॉजी पर खेलता है, जैसे कि UPSC prelims 2020 में परमिताज सरमनाज, ये सब टर्मिनोलॉजी यूज हुए थे क्वेश्चंस में, और जिनको नहीं पता था उनको लगा कि ये कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप ध्यान से इस लेक्चर को देखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने ये हैंड रिटन नोट्स बनाया है Art and culture में, और ये A.L. Basham के किताब को ही कंसल्ट करके बनाया है। जो पहली बार जो है क्या है कि हम देखते हैं कि Buddhism को कैसे पढ़ा जाए। तो मोस्ट जो मुझे सबसे अच्छा वे लगा कि आप जो थ्री ज्वेल्स है Buddhism का, जो त्रिरत्नाज माना जाता है, वहीं से आप स्टार्ट कीजिए, उसी से सारी चीज़ें लिंक हो जाती है। तो जो त्रिरत्नाज हैं वो क्या माने जाते हैं, पहला है बुद्धम शरणम गच्छामि, दूसरा है धम्मम शरणम गच्छामि एंड तीसरा है संघम शरणम गच्छामि। ये तो आप जानते ही होंगे। जो पहला है बुद्धम शरणम गच्छामि, इसमें बुद्धा सेल्फ his self ही उसमें यूज हुए हैं, यानी कि बुद्धा के बारे में, बुद्ध के शरण में जाओ। दूसरा है धम्मम शरणम गच्छामि, यानी कि धर्म की बात कर रहा है, यानी कि Buddhism से रिलेटेड जो भी डॉक्ट्रिन है उसके बारे में बात करेंगे। एंड जो तीसरा ज्वेल है वो है संघम शरणम गच्छामि, यानी कि कम्युनिटी ऑफ संघ, उसी को मॉन्क्स, उसी को संघ बोला जाता था। ठीक है, तो सबसे पहले हम बुद्धा के लाइफ, बुद्धा के लाइफ के बारे में जानते हैं। तो देखिए ये पूरी जो बुद्धा के जो लाइफ जर्नी है, यहाँ पर मैंने उसे दर्शाने की कोशिश की है। सबसे पहले जो भी उनके लाइफ की जर्नी है उसके सिंबल्स हैं, सिंबल दिए गए हैं Buddhism में। ठीक है, तो जो बर्थ है उसका जो सिंबल है लोटस है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लोटस है। इनकी जो जन्म हुआ था वो माना जाता है कि 563 बीसी के आसपास इनका जन्म हुआ था। एग्जैक्टली नहीं होगा, लेकिन एग्जामिनेशन में इसी को आप मानिए कि 563 बीसी। और ये वैशाख पूर्णिमा का वक्त था और लुम्बिनी जो, जो जगह है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। और ये जो लुम्बिनी जो है वो टेरिटरी है, किसकी टेरिटरी थी, वो शाक्य रिपब्लिक की टेरिटरी थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट जो इवेंट आता है वो घर छोड़ने का, जब उन्होंने अपने होम को रिनाउंस कर दिया, उन्होंने 29 इयर्स की एज में अपना घर छोड़ दिया था। ठीक है, उसी को Buddhism में कहा, क्या कहते हैं, महाभिनिष्क्रमणा, महाभिनिष्क्रमणा बोलते हैं। ये घर छोड़ने की जो रिनाउंसमेंट ऑफ होम है उस इवेंट को महाभिनिष्क्रमणा बोलते हैं Buddhism में। तो ये टर्मिनोलॉजी आप बिल्कुल याद रखें कि महाभिनिष्क्रमणा किसे कहते हैं, यानी कि रिनाउंसमेंट ऑफ होम। ठीक है, इसी को इंग्लिश में बोलेंगे कि ग्रेट गोइंग फोर्थ। ठीक है, इनके जो फर्स्ट टीचर थे उनका नाम था अलारा कलमा। ठीक है, एंड जो नेक्स्ट टीचर हुए इनके वो थे उद्रका रामपुत्र, आपको पता होगा कि जब बुद्धा अपने घर छोड़कर जब बाहर निकले तो इन्हें जो भी इनके मन में जो भी डाउट था, जो क्वेश्चन था, उसके लिए ये क्वेश्चन बहुत सारे टीचर्स के पास गए। बहुत सारे टीचर्स ने इनको वे बताया, बहुत सारे वे को इन्होंने ट्राई किया, लेकिन कोई भी वे से इनको सेटिस्फेक्शन नहीं मिली। अंततः जाकर इन्होंने सारे वे को त्याग दिया और फिर बोधि वृक्ष के नीचे, आप लोग जानते हैं इन्हें निर्वाणा प्राप्त हुआ। यही जो है बोधि वृक्ष, जो कि निर्वाणा का ही सिंबल है, ठीक है। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, संबोधि कहते हैं। At the age of 35 years में इनको निर्वाणा प्राप्त हो गया था, कि यानी इनलाइटमेंट प्राप्त हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट इवेंट आता है व्हील, जिसका सिंबल है, और ये इवेंट क्या क्या है, लाइफ इवेंट, ये धर्म चक्र परिवर्तना, यानी कि जो इन्होंने पहली शिक्षा, पहला जो उपदेश दिया था उसी को कहते हैं धर्म चक्र परिवर्तना, और उसका जो सिंबल है वो व्हील है। और जो लास्ट जो है वो स्तूपा है, यानी कि इनके डेथ की ये सिंबल है, उसी को डेथ को क्या बोलते हैं Buddhism में, महापरिनिर्वाणा, ठीक है। तो ये टर्मिनोलॉजी याद रखें कि महापरिनिर्वाणा को बोलते हैं डेथ, महाविनिष्क्रमणा को बोलते हैं रिनाउंसमेंट ऑफ होम। इनके जो फादर थे उनका नाम क्या था, वो सुदोधना नाम था, ठीक है। और इनके फादर क्या थे, एक रिपब्लिक के उस समय प्रमुख थे, चीफ थे, ठीक है, एक रिपब्लिक किंग थे। आप देखिए कि उस समय भी भारत में रिपब्लिक था। रिपब्लिक किसे कहते हैं कि हेड ऑफ द स्टेट को इलेक्ट किया जाए उसी को रिपब्लिक कहा जाता है। और ये कपिलवस्तु रिपब्लिक के किंग थे सुदोधना, इनके फादर। और इनकी जो मदर है वो महामाया, ठीक है, जिनकी अर्ली स्टेज में डेथ हो गई थी। और इनको फिर इनकी जो विमाता हैं यानी स्टेप मदर हैं, उन्होंने इनको पाला था, जिनका नाम था महाप्रजापति गौतमी, ठीक है, जो कि आगे चलकर इनकी शिष्या भी बनती हैं, ठीक है, ये याद रखें। जो महामाया इनकी जो मदर थी वो प्रिंसेस ऑफ कोलिया रिपब्लिक की प्रिंसेस थी। इनकी जो शादी हुई यो यशोधरा नाम की स्त्री से शादी होती है इनकी। और यशोधरा जो हैं वो भी एक प्रिंसेस थे, शाक्य डायनेस्टी के प्रिंसेस थे। और इनके सन का नाम राहुल, राहुल था, जैसा कि आप जानते हैं। तो ये हुआ कुछ लाइव इवेंट्स बुद्धा से रिलेटेड, ठीक है। ये आपने हमने, हमने देख लिया कि at the age of 35 under the peepal tree, वो पीपल वृक्ष है, बोधि वृक्ष क्या है, एक पीपल का पेड़ है जो कि बोध गया, उर्वेला बोध गया। और ये जो किस रिवर की किनारे बसा हुआ है, तो वो निरंजना रिवर, जो कि फल्गु रिवर के नाम से एट प्रेजेंट जाना जाता है, वहाँ पर इनको इनलाइटमेंट की प्राप्ति हुई थी। फर्स्ट सरमना हमने देखा कि उसको धर्म चक्र परिवर्तन बोला जाता है। और फर्स्ट जो सरमन है, अपने जो उपदेश है, वो उन्होंने सारनाथ में दिया था, डियर पार्क में, ठीक है, अपने 5 शिष्यों को, ठीक है। और इसी को क्या कहा जाता है, धर्मचक्र परिवर्तना, turning the wheel of law.
और इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो 80 ईयर्स की एज में 483 BC at the Kushinagar. Kushinagar में, यानी कि जो महापरिनिर्वाणा है वो कहाँ हुआ? कुशीनगर में, यूपी में। जो बुद्धा के जो हॉर्स था, ठीक है, उसका नाम क्या था? कंठका। और बुद्धा के जो चैरियोटर थे, जो सारथी थे, उनका नाम था चन्ना। और इनके जो एक कज़न हुए जो फेमस हुए थे वो देवदत्ता। आपने कहानी तो सुनी होगी, सिद्धार्थ, और इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इनके जो कज़न थे देवदत्त थे। एक बार की कहानी है कि ये दोनों में प्रतियोगिता लगती है शिकार की। शिकार में क्या करते हैं, जो देवदत्त हैं वो एक पक्षी को मार गिराते हैं, जबकि वो घायल हो जाता है पक्षी। उस घायल पक्षी को सिद्धार्थ ने सिद्धार्थ उठा लेते हैं, उनकी मरहम पट्टी करते हैं और वो ठीक हो जाता है। जब वो ठीक हो जाता है तो उस पर हक जताने के लिए देवदत्त पहुंचते हैं। देवदत्त बोलते हैं कि इस पर मेरा हक है क्योंकि मैंने इसको मार गिराया है। फिर अंतिम में निर्णय ये निकलता है राजा के द्वारा, जो कि शुद्धोधन थे, उन्होंने निर्णय ये निकाला कि जो मारने वाले से बड़ा होता है बचाने वाला। ठीक है, पक्षी को बीच में रख दिया जाता है और बोला जाता है कि जिसके पास पक्षी जाएगा उसी का वो पक्षी है, उसी का उस पर अधिकार है, तो वो सिद्धार्थ के तरफ चला जाता है। तो ये सब इवेंट्स हैं बुद्धा के लाइफ के। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि बुद्धिस्ट काउंसिल बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पूरे हिस्ट्री में चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुए हैं। जो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल 483 बीसी, यानी कि जिस वर्ष बुद्धा की डेथ हुई थी उसी साल फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसको पैट्रोनाइज किसने किया, तो इसे अजात शत्रु ने, जो कि हर्यक डायनेस्टी के थे, उन्होंने इसको पैट्रोनाइज किया था। और इस ये जो काउंसिल है, फर्स्ट काउंसिल का रिजल्ट क्या हुआ, तो कंपाइलेशन हुआ दो पिटक का। तीन पिटक Buddhism में है, ठीक है, वो हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे दो पिटक की कंपाइलेशन होती है फर्स्ट काउंसिल में, वो कौन कौन से है, सुत्त पिटक एंड विनय पिटक। सुत्त पिटक की कंपाइलेशन आनंद करते हैं जो कि बुद्धा के शिष्य थे, और विनय पिटक की कंपाइलेशन उपाली करती हैं जो कि बुद्धा के शिष्य थी। ठीक है, जो सेकंड है, सेकंड काउंसिल वो 383 बीसी में हुआ, फर्स्ट काउंसिल से 100 ईयर्स के बाद। और यहाँ पर जो पैट्रोनाइजर थे वो काल अशोका थे। और काल अशोका किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, सिसुंगा डायनेस्टी से। और यहाँ पर अष्ठारा वीरावाडिन और महासंघिकाज, ये दो पार्ट्स में सबसेक्ट्स में डिवाइड हो गया था। ठीक है, पहला डिवीजन हुआ जो कि अस्था अस्थावीरावाडिन और महासंघिकाज में। एंड द थर्ड जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ 250 बीसी में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके जो पैट्रोनाइजर थे वो ग्रेट अशोका मौर्यन डायनेस्टी के पैट्रोनाइजर थे। ठीक है, और यहाँ पर जो थर्ड जो पिटका है यानी अभिधम्म पिटका, उसकी कंपाइलेशन होती है। और यहाँ पर जो बुद्धा सॉरी यहाँ पर जो अशोका है वो अपने मिशनरी को विदेशों में भेजते हैं Buddhism के प्रचार के लिए, ठीक है। तो ये है। और जो लास्ट जो काउंसिल है फोर्थ काउंसिल, वो 98 एडी में होती है, कि इनके द्वारा ये किया जाता है, तो ये कनिष्का के द्वारा, जो कि कुषाणा डायनेस्टी के रूलर थे, ठीक है। यहाँ पर कंपाइलेशन होती है महा महाविनाश शस्त्रा का, और ये संस्कृत कमेंट है किस पर, त्रिपिटका जो हैं उन्हीं का, उन्हीं पर संस्कृत में कमेंट्रीज है ये, ठीक है। तो ये याद रखें यहाँ पर। और यहीं पर एक मोस्ट घटना घटती है, डिवीजन हो जाता है, मेजर डिवीजन हो जाता है सेक्ट्स में, और ये हीनयान और महायान सेक्ट यहाँ पर दो डिवीजन हो जाता है, ठीक है। तो ये ये है कुछ ये बुद्धिस्ट काउंसिल। नेक्स्ट हम देखते हैं कि बुद्धा का जो बेसिक डॉक्ट्रिन है Buddhism का वो क्या है। तो बेसिक डॉक्ट्रिन ऑफ जो बुद्धिस्ट है उसे हम बोलेंगे कंडीशनड को प्रोडक्शन। ये A.L. Basham में ही मेंशन आपको मिलेगा और कहीं किताब में कोई मेंशन नहीं है, लेकिन अगर UPSC पूछती है तो इस स्टैंडर्ड से तो ज़रूर पूछेगी, ठीक है। कंडीशन को प्रोडक्शन का मतलब ये होता है, अगर मैं एक्सप्लेन करूँ इसे, तो इसका मतलब ये होता है कि आ, हर चीज़ एक दूसरे से जुड़ी हुई है। अगर कोई एक इवेंट हो रहा है तो वो किसी न किसी इवेंट पर डिपेंडेंट है, ठीक है। कंडीशनड को प्रोडक्शन किसी न किसी कंडीशनिंग पर वो डिपेंडेंट है जिसके कारण दूसरी कंडीशनिंग हो रही है। और अच्छे से समझते हैं। और ये जो डॉक्ट्रिन है ना, ये बुद्धा हिमसेल्फ ने ही दिया था, बुद्धा के द्वारा ही दिया गया था, और उनके बाद के जो डिसाइपल आए उन्होंने भी इस डॉक्ट्रिन को आगे बढ़ाया, ठीक है। यहाँ पर जो है बोला गया कि origin of those things which proceed from a cause, हर एक हर एक की प्रोसीडिंग क्या होती है, एक किसी कारण से होती है, एंड डियर सीजन टू, और किसी कारण से वो सीज भी हो जाता है, ठीक है। इसी को बोलते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ ग्रेट सरमना। याद होगा आपको कि UPSC 2020 के prelims में सरमना ये टर्मिनोलॉजी पूछा गया था कि सरमनाज कौन है, ठीक है। तो सरमनाज क्या है कि ये जो बुद्धिस्ट सेंट्स होते हैं उनको सरमनाज बोला जाता है, और ये जो डॉक्ट्रिन है इसी को बोला गया डॉक्ट्रिन ऑफ ग्रेट सरमना। बुद्धा को भी सरमना बोला जाता है। यानी कि ये लोग, एक और बात आपको यहाँ मैं बता दूँ, आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि बुद्धा जो हैं वो गॉड पे बिलीव नहीं करते, ठीक है। उसके बाद बुद्धा सोल पर भी बिलीव नहीं करते हैं, कोई भी आत्मा पर बिलीव नहीं करते हैं, लेकिन बुद्धा जो हैं वो रीबर्थ पर बिलीव करते हैं। अब आप बोलिएगा कि जब सोल पर ये बिलीव नहीं करते हैं तो रीबर्थ किसकी हो रही है? तो Buddhism में बोला जाता है कि देयर इज़ रीबर्थ, लेकिन नोबडी इज़ रीबॉर्न।
ठीक है, देयर इज एनलाइटमेंट लेकिन नोबडी अटेंस इट। इसका बहुत डीप मीनिंग है, आपको मैंने पहले ही बताया था। अगर आपको डीप में जानना है तो हमें कांटेक्ट कीजिए, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं कि यहाँ पर जो भी ये डॉक्ट्रिन है उसको और क्या बोलते हैं, तो प्रतीत्य समुपदा बोलते हैं संस्कृत में, और प्रतीच्य समुपदा पाली में बोलते हैं। इन सब का मीनिंग ये होता है कि जो भी डिपेंडेंट जो ओरिजिनेशन है और डिपेंडेंट अराइजिंग है किसी भी चीज़ का, एक चीज़ पर डिपेंडेंट है। It states that all dharmas या phenomena arise in a dependence upon other dharma dharmas. ठीक है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, यानी कि अगर एक चीज़ एग्जिस्ट कर रही है तो दूसरी एग्जिस्ट कर रही है, अगर एक चीज़ सीजेस टू एग्जिस्ट तो दूसरी चीज़ भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। ठीक है, ये भी एक डीप मीनिंग है, लेकिन आप याद रखें कि जो डॉक्ट्रिन ऑफ कंडीशन को प्रोडक्शन है ये मेन बेसिक डॉक्ट्रिन है Buddhism का। अब ये बेसिक डॉक्ट्रिन है, इसी से निकला हुआ है ट्वेल्व निदानाज। आपको सिर्फ और सिर्फ ये टर्मिनोलॉजी याद रखना है कि देयर आर ट्वेल्व निदानाज, जिसको बोलते हैं द्वादश, द्वादश निदानी। ठीक है, यानी कि द्वादश का मतलब होता है ट्वेल्व एंड निदानाज, यानी कि निदाना का मतलब होता है लिंक्स। तो अगर आपको ऑप्शन में दिया गया है कि देयर आर ट्वेल्व लिंक्स तो वो सही है Buddhism में। ठीक है, बाकी ये सब चीज़ें आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, और ये भी बोला जाता है कि देयर इज रिवर्स कंडीशनलिटी, जिसको बोलते हैं twelve link in reverse order, यानी कि जो, जो ट्वेल्व लिंक्स हैं उसके कारण कंडीशन हो रहा है, उस कंडीशन को हम अनकंडीशनिंग कर सकते हैं और एक स्टेट ऑफ ब्लिस को पा सकते हैं, और वो रिवर्स ऑर्डर ऑफ कंडीशनलिटी बोला जाता है, जिसको बोलते हैं twelve link in reverse order. ठीक है, यही जो रिवर्स ऑर्डर है आपको निर्वाणा तक ले जाता है, leads to the nirvana and path to deliverance. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग, हमने आगे, आगे ही बताया था कि हम टर्मिनोलॉजी डिस्कस करते चलेंगे, जो भी टर्मिनोलॉजी आएगा। तो यहाँ पर एक टर्मिनोलॉजी मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, यथाभूता। यथाभूता एक Buddhism में टर्मिनोलॉजी यूज होती है जिसका मतलब होता है जनाना दर्शना, यानी कि कोई भी जो चीज़ है उसको उसी तरह देखना जैसा कि वो है, विदाउट इंटरप्रेटिंग। हम लोग क्या करते हैं, अगर किसी चीज़ को देखते हैं तो अपने माइंड में पहले उसकी पिक्चर बनाते हैं और वो पिक्चर के थ्रू देखते हैं, उसको डायरेक्टली नहीं देखते। ठीक है, यहाँ पर होता है कि अगर जो भी जैसा है, अगर किसी व्यक्ति से आप मिल रहे हो तो वो जैसा है उसी रूप में उसको देखना, उसी रूप में उसको एक्सेप्ट करना, उसी रूप में उसको देखना। ठीक है, यथाभूता यानी कि जैसा है वैसा। ठीक है, means knowledge and the vision of things as they really are.
नेक्स्ट, ये तो हमने पहला बात की बुद्धा के बारे में, दूसरा हमने धर्मा देखा और तीसरा हम देखते हैं संघाज, ठीक है। तो ये last of the three refuges उसे भी बोलते हैं और थ्री ज्वेल्स भी बोलते हैं। Three jewels and the three refuge एक ही है। थ्री शरण, रिफ्यूज का मतलब क्या होता है कि शरण में जाना, है ना, शरण लेना। इसका मतलब क्या हुआ, मीनिंग, तो आर्य संघा या फिर असेंबली ऑफ इलेक्ट बोला जाता है संघा का मतलब। ये जो है, जो बुद्धिस्ट में जो संघा, जो संघ था, इसमें सबको अलाउड था, इरिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट क्लासेस। यहाँ तक कि जो पहले बुद्धा ने वुमेन को आने से रोका था, लेकिन बाद में वुमेन को भी अलाउड कर दिया था। तो इंटायर जो बुद्धिस्ट कम्युनिटी है उसे, क्योंकि सभी लोग उसमें शामिल हैं, इसीलिए इसको कहा जाता है महासंघा और द ग्रेट असेंबली, ठीक है। इसमें बोथ भिक्षु और भिक्षुनी यानी कि मॉन्क्स और नन दोनों हैं, ठीक है। लाइक धमा, जो संघा भी है, बहुत सारे स्टेज से इवॉल्यू इवॉल्व हुआ है, बहुत सारे स्टेज से होकर गुजरा है। जो पहला स्टेज जो है, इसमें आप देखिएगा तो ये जो है अर्लियर, ये लाइफ टाइम बुद्धा के ही लाइफ टाइम में ये पहला इवॉल्व हो चुका था। और इसमें क्या है, ये remained outwardly indistinguishable from the other religion front lines of the time, ठीक है। और जो सेकेंड डेवलपमेंट ये हुआ कि कंपाइलेशन शुरू हुआ। ये जो सेकेंड डेवलपमेंट आप यहाँ देखिएगा कि कंपाइलेशन शुरू हुआ किस चीज़ का, तो ये जो प्रतिमोक्षा है, आप ये टर्मोलॉजी भी याद रखिए कि प्रतिमोक्षा क्या है, ये 150 रूल्स का कंपाइलेशन है, ठीक है। और ये 150 रूल्स की जो एक्सप्लेनेशन है या फिर उसके बाद जो विस्तार है वो स्कंदकाज, स्कंदकाज के यानी कि चैप्टर्स के द्वारा इसको कम्प्लीमेंट किया जाता है, ठीक है। तो ये 150 रूल्स और ये जो चैप्टर्स जो मिलकर, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, विनय, और यही विनय पिटका का निर्माण करता है आगे चलकर। यानी कि विनय का मतलब क्या हुआ, द प्रैक्टिकल और the disciplinary aspect of the dharma, ठीक है, जिसे आप प्रैक्टिस में लाते हैं, ठीक है। आगे हम देखेंगे कि विनय पिटक क्या होता है। यहाँ पर एक और हम लोग टर्मिनोलॉजी देखते हैं, उपासकाज एंड उपासिकाज। ये भी Buddhism के टर्मिनोलॉजी में यूज हुआ है कि उपासकाज और उपासिकाज कौन थे। तो those who go for the refuge, जो कि शरण, जो हमने पहले देखा जो थ्री रिफ्यूज है, उसके लिए आगे जाते हैं, वो थ्री ज्वेल्स के लिए उनके शरण में जाते हैं और वह जो बुद्धा के रेलिक्स हैं उनको वर्शिप करते हैं, उनकी पूजा करते हैं एंड सपोर्ट द मॉन्क्स, और जो भी बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं, ठीक है, उनको वो सपोर्ट करते हैं किसी भी रूप से, ठीक है, चाहे भिक्षा देकर या मॉरली सपोर्ट करते हैं किसी भी रूप से, तो उसको हम लोग कहेंगे उपासक एंड उपासिकाज, ठीक है, ये टर्मिनोलॉजी यूज होता है। फिर आगे जैसे कि आगे बढ़ा, a century और मोर आफ्टर द परिनिर्वाणा, यानी कि बुद्धा के डेथ के बाद क्या हुआ, संघ में स्प्लिट हुआ और ये चार स्प्लिट हुए। और ये जो चार स्प्लिट हुए हैं ये अशोका के लाइफ के दौरान ही ये चार तब तक चार भागों में बढ़ चुका था। और वो चार भाग कौन से हैं? पहला है महासंघिकाज, जो आगे चलकर महायान में बदल जाएगा। ठीक है, तो UPSC ने prelims 2020 में ये पूछा भी था कि महासंघिकाज किससे रिलेटेड है, महायान से है या नहीं। ठीक है, वो स्टेटमेंट ट्रू था कि नहीं था। ठीक है, तो आप देखें कि ये A.L. Basham का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। एक बार आपने इसे ढंग से समझ लिया, बार बार इस वीडियो को देखें, एक बार ढंग से समझ में आ गया तो Buddhism से लाइफ टाइम के लिए Buddhism से क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे। ठीक है, तो पहला जो स्प्लिट हुआ महासंघिकाज और अस्थाविरावाडियंस में, ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। महासंघिकाज में क्या थे कि वो लोग थे जो कि स्पिरिचुअल नीड के बारे में बात करते थे, स्पिरिचुअलिटी की बात बात करते हैं। और जो अस्थाविरावाडियंस हैं वो लोग कॉमनली उनको थेरावाडियंस भी बोलते हैं। ठीक है, और ये जो बोलते थे कि मोनास्टिक टर्म्स जो है ना सैल्वेशन के लिए, वो निर्वाणा के लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मोनास्टिक टर्म्स का मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस, यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये स्पिरिचुअल नीड की बात करते हैं महासंघिकाज, और अस्थारावाडियंस जो बात करते हैं वो मोनास्टिक टर्म्स की बात करते हैं। ठीक है, अब आगे चलकर जो अस्थारावाडियंस है ये भी दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, तो टोटल हो गया ना चार। तो ये ये जो है किस में डिवाइड होते हैं, तो ये पुद्गलावाडियंस और दूसरा है श्रावस्ती वाडियंस। ठीक है, तो तीसरा और चौथा हो गया, तीसरा हो गया पुद्गलावाडियंस और चौथा हो गया श्रावस्ती वाडियंस एज ए होल। तो पुद्गलावाडियंस जो है वो क्या बिलीव करते हैं, they believe in the existence of person as a real absolute fact, यानी कि जो पर्सन का जो एग्जिस्टेंस है वो ही फैक्ट है, रियल एंड एब्सोल्यूट फैक्ट है, ये ये बात करते हैं पुद्गलावाडियंस। और जो श्रावस्ती वाडियंस हैं वो बात करते हैं अल्टीमेट एलिमेंट्स ऑफ धर्मा की, और धर्मा का मतलब यहाँ पर एक्सपीरियंसेस हुआ कि जो व्यक्ति एक्सपीरियंस करता है वो एब्सोल्यूट फैक्ट है, इसकी बात करते हैं श्रावस्ती वाडियंस। ठीक है, तो हम देख सकते हैं कि अशोका के टाइम तक क्या था कि चार सबसेक्ट्स में डिवाइड हो चुका था। ठीक है, together with the respective sub division the four make up the so called eighteen sects of the early Buddhism. Mainly बहुत सारे सेक्ट हैं लेकिन हम लोग कुछ ही सेक्ट्स पढ़ते हैं, एटीन सेक्ट्स इनके साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो महासंघिकाज था वही आगे चलकर क्या बनता है, महायान, यानी कि महायान का जो ओरिजिन हुआ है वो महासंघिकाज से हुआ है। ठीक है, तो हम लोग कह सकते हैं कि Mahayana is originated from the Mahasanghikas and their offshoots. ठीक है, जो श्रावस्ती वार्डेंस है, ठीक है, along with the other sect, ये क्या बनाएंगे, ये हीनयान बनाएंगे, यानी कि लेसर व्हीकल, जो कि हम आगे जाके भी पढ़ेंगे। तो आप याद रखें कि श्रावस्ती वार्डन किससे रिलेटेड है, हीनयान से, एंड the महासंघिका किससे रिलेटेड है? वो महायान से। यहाँ पर टर्म, एक और टर्मोलॉजी हम लोग देखते हैं, शाक्य निरुत्या। शाक्य निरुत्या का मतलब ये होता है कि Buddha's message in his own dialect, उसी को कहेंगे शाक्य। शाक्य मुनि बोला जाता था, शाक्य मुनि बोला जाता है बुद्ध, बुद्धा को। और शाक्य निरुत्या का मतलब हुआ कि Buddha's message in his own dialect, उसी को बोलते हैं शाक्य निरुत्या, ठीक है, ये याद रखें। लैंग्वेज क्या क्या यूज हुआ बुद्धिस्ट, Buddhism में, तो जो कैनन ऑफ महासंघिकाज है वो प्राकृत भाषा में लिखी गई, ठीक है। जो कैनन्स ऑफ स्थारावाडिन्स है वो पाली भाषा में, जो कैनन्स ऑफ पुद्गलावादिन्स है वो अपभ्रंश में है, और जो श्रावस्तीवादिन्स है वो संस्कृत में है। तो ये ऐसा कहना कि Buddhism जो है वो सिर्फ और सिर्फ पाली भाषा में है वो गलत होगा, ठीक है। लेकिन जब हम त्रिपिटका पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे कि त्रिपिटक जो है वो पाली भाषा में है, ठीक। तो अगर त्रिपिटक के बारे में बोला है तो आप पाली भाषा का प्रयोग कीजिए, ठीक है। और जो बाकी अगर ये ऑप्शन में डाला गया है कि Buddhism सिर्फ और सिर्फ पाली भाषा में है तो वो बिल्कुल गलत होगा। पाली एक्चुअली क्या है ना कि वो तो एक भाषा माना ही नहीं जाता है। पाली जो का मीनिंग होता है a line of the sacred text, ये मीनिंग होता है, ठीक है। जो A.L. Basham लिखते हैं वो उसमें ये दिया हुआ है कि Pali is not a language, उसका मतलब होता है a line of sacred text is in fact not the name of a language at all. यहाँ पर देखिए ये मेंशन है। जो पाली, अब पाली क्यों you-, use हुआ, तो हो सकता है कि जो सेलोन यानी कि जो श्रीलंकन्स जो हैं उन्होंने जो कमेंट्री त्रिपिटका पर लिखी गई, लिखी है उसका प्रयोग किया होगा, पाली, पाली वहाँ टर्मोलॉजी यूज किया होगा उसके लिए, तो इसीलिए त्रिपिटका को पाली लैंग्वेज में माना जाता है। अब देखते हैं, हमने इतनी बात कर ली कि त्रिपिटकाज क्या होते हैं, तो त्रिपिटकाज को अब हम डिटेल से पढ़ते हैं। त्रिपिटकाज, त्रिपिटक का मतलब होता है थ्री बास्केट्स, ठीक है, और हम ये बोल सकते हैं कलेक्शन ऑफ बुद्धाज वर्ड्स, ठीक। ये तीन त्रिपिटक पिटक है, कौन-कौन से हैं? पहला है विनय पिटक, दूसरा है सुत्त पिटक एंड तीसरा है अभिधम्म पिटक। जो विनय पिटक में हम देखते हैं कि क्या इसमें मेंशन है, तो विनय का मतलब होता है that which leads away from the evil, वो चीज़ जो कि आपको बुराई से दूर ले जाए उसे हम लोग बोलते हैं विनय। यानी कि विनय पिटक में क्या है कि वो चीज़ें होंगी जो कि आपको बुराई से दूर जाने में मदद करेंगी, यानी कि it stand for the practical और disciplinary aspect of Buddhism. Buddhism का प्रैक्टिकल और जो डिसिप्लिन रिलेटेड चीज़ें हैं वो विनय पिटक में मेंशन है। यानी कि अगर ये बोला जाए कि यहाँ पर मोनेस्टिक की रूल्स एंड रेगुलेशन इसमें मेंशन है तो ये गलत नहीं होगा, ये सही है। ये रूल्स एंड रेगुलेशन मोनेस्ट्री में यानी कि जो संघ में आप रहते हैं उसमें जो रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करना है वो विनय पिटक में दिया गया है। दूसरा है सूत्र पिटक, सूत्र पिटक। सूत्र का मतलब होता है धागा, है ना, थ्रेड, लिटरली मीनिंग होता है थ्रेड। अब ये किस चीज़ का थ्रेड? जो दो तो ये किस चीज़ का जो थ्रेड है, तो यहाँ पर जो बुद्धा ने, है ना, जो डिस्कोर्सेस दिए उन्हीं का थ्रेड है, उन्हीं का thread of the discourses, religious discourses given by Buddha. Next है अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक कहने का मतलब है ये धर्म के, धम्मा के बारे में है अभिधम्म पिटक। और ये जो हायर धर्मा की बात करता है, यानी Philosophical एक्सटेंट की बात करता है धर्मा की। याद रखें ये Philosophical की बात करता है, फिलोसफिकली बात करता है। अब नेक्स्ट टर्मोलॉजी है लोकोत्तरवादिन्स। ये भी टर्मोलॉजी यूज हुआ है UPSC prelims में, लोकोत्तरवादिन्स। ये क्या है, एक सबसेक्ट है महासंघिकाज का, ठीक है, याद रखें। और ये A.L. Basham में मेंशन है, ठीक है। विनय पिटक, हम अब हम एक एक करके सबको देखते हैं डिटेल से। विनय पिटक, तो ये बोला जाता है it records not only the regulation, जो कि हमने देखा था रूल्स एंड रेगुलेशन की बात की कि विनय पिटक में rules and regulation related to monastics दिया हुआ है, लेकिन बात की जा रही है कि सिर्फ और सिर्फ इसमें रूल्स एंड रेगुलेशन ही रही है, सिर्फ और सिर्फ डिसिप्लिन ही नहीं है mention of the monastic life, but also the manners, customs, opinions, knowledge, ignorance, superstitions, hopes and the fears of the great part of the Asia, especially of the India in former ages. तो जो भी एशिया में ये सारी चीज़ें थी, प्रचलित थी, उन सब के बारे में भी इसमें मेंशन्ड है। टुगेदर विद द सूत्र पिटक, अगर इसे विनय पिटक को सूत्र पिटक के साथ मिला दिया जाए तो ये एक बहुत ही ज़्यादा रिच सोर्सेस होगा किसके लिए, तो हमारे पास इंफॉर्मेशन, किस चीज़ की इंफॉर्मेशन, तो सिविलाइजेशन, उस समय की civilization, culture, history, geography, sociology and the religion of the India at about the time of Buddha. Buddha के समय में जो भी religion, वहाँ की history, geography, sociology, culture, civilization, ये सारे इसमें मेंशन है अगर दोनों को साथ पढ़ा जाए तो, ठीक है। नेक्स्ट है महावास्तु अवादना, ठीक है, ये भी एक टर्मिनोलॉजी है, याद रखें। ये क्या है, is a bulky Vinaya work of the Lokottaravadins. मैंने आगे बताया था कि लोकोत्तरवादिन्स किससे रिलेटेड है, तो ये महासंघिकाज का ही सबसेक्ट है, तो इन्हीं का ये वर्क है महावास्तु अवादिन, अवादना, और ये विनय पिटक का बल्कि वर्क है इनका, ठीक है, which is not disciplinary work at all, ठीक है। मैंने बत-, आगे बताया कि जो आ, हम लोग समझ रहे हैं कि जो विनय पिटक है उसमें सिर्फ डिसिप्लिनरी चीज़ें हैं, वो नहीं है at all, but a life of the Buddha in which numerous legends have been inserted, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं सूत्र पिटक। सूत्र पिटक हमने आगे बताया कि it is the collection of the discourses given by the Buddha and the constitute the principal sources of our knowledge of dharma. Some discourses are either partly और wholly in the dialect, dialectic form. ये जो दिया गया है इसमें डायलेक्टिक फॉर्म्स बहुत ज़्यादा है, डायलॉग के फॉर्म में दिया गया है सूत्र पिटक में जो भी डिस्कोर्सेस हैं। जैसे कि बुद्धा के बाद बुद्धा से जो क्वेश्चन पूछता था तो बुद्धा भी उनसे क्वेश्चन पूछते थे, ठीक है, तो ये एक डायलॉग के फॉर्म में है। Sutra belongs to the two groups. अब यहाँ पे जो सूत्र पिटक है उसमें हीनयान और महायान से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें हैं उसको देखते हैं। तो हीनयान के अकॉर्डिंग, हीनयान के, हीनयान जो है उसमें छ-, इसमें चार भाग में डिवाइडेड है सूत्र पिटक, ठीक है, हीनयान ने डिवाइड किया है। और वो जो पहला है वो दीर्घ, दीर्घगमा है या उसको बोलते हैं दीर्घ निकाय, ठीक है, जिसमें सबसे ज़्यादा लेंदी डिस्कोर्सेस हैं, यानी तीस से भी ज़्यादा डिस्कोर्सेस हैं। सेकंड है मध्यमा, मध्यम गमा, ठीक है, या इसको बोलते हैं मझिमा निकाय, यानी कि मीडियम लेंथ के डिस्कोर्सेस हैं इसमें, ठीक है। थर्ड है समुत्यगमा, यानी कि समुत्य निकाय भी बोलते हैं इसे, और ये group of the collection contains thousands of very short sutras, ठीक है। और अंतिम में है एकोत्तरगमा, या इसे बोलते हैं अंगुत्तर निकाय, और इसमें न्यूमेरिकल कलेक्शन है, ठीक है। इसी तरह से जो महायान जो सूत्राज है इसमें भी सिक्स ग्रेट कलेक्शंस हैं, और वो कौन-कौन से हैं ये अभी हम देखते हैं। Six great, six great collection Mahayana sutras में कौन-कौन से हैं, तो पहला है द ग्रुप ऑफ प्रजना प्रमा-, प्रमिताज, और इसे क्या बोलेंगे, परफेक्शन ऑफ विजडम सूत्राज, ठीक है। ये सब टर्मिनोलॉजी जितने यूज हो रहे हैं वो आप याद कर लें। Perfection of wisdom sutras, their principal subject matter is शून्यता और वाइडनेस। इसमें ये क्या बोलता है, जो प्रिंसिपल जो सब्जेक्ट मैटर है वो शून्यता और वाइडनेस है। कहने का मतलब कि व्यक्ति में अगर शून्यता आ जाए, वाइडनेस आ जाए, कोई और विचार का उमड़ना घुमड़ना ना हो, उनकी सारी जो भी क्वेश्चन है वो समाप्त हो जाए, उसी को कहते हैं शून्यता और wideness. And the Bodhisattva as the practitioner of wideness, जो वही बोधि, बोधिसत्वाज हैं इसी वाइडनेस को वो प्रैक्टिस करते हैं अकॉर्डिंग टू महायाना सेक्ट। दूसरा वज्र चेदिकाज, ठीक है, ये इसे बोलेंगे डायमंड सूत्र। थर्ड है अवतमास्का और द फ्लावर ऑर्नामेंट्स। फोर्थ है, ये सिर्फ टर्मिनोलॉजी आप याद रखें, कभी-कभी अगर यूज हो जाए तो आपको ये किससे रिलेटेड है, इसी यही बोल सकता है, तो ये महायान सेक्ट से रिलेटेड है। द दस भूमिका सूत्रा death with deals with the ten stages of bodhisattva's career, ठीक है, दस भूमिका सूत्रा। फिफ्थ है रत्नाकुटा एंड द महास्निपता ग्रुप, ठीक है, ये बहुत ही कठिन कठिन लैंग्वेज है। उसके बाद है षड अरमा पुंडरिका, ठीक है, या बोलेंगे white lotus of the good law. तो ये छः यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि सिक्स कलेक्शंस हैं, ठीक है, महायान सेक्ट में किसका, तो सूत्र पिटक का। नेक्स्ट है और लास्ट जो पिटक है वो है अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक में हमने आगे बताया था कि ये जो कलेक्शन है वो क्या है, Philosophical है। It is a collection of highly scholastic treatise with the explain the text of the Sutra Pitaka. जो कि ये सूत्र पिटक का जो टेक्स्ट है, जो डिस्कोर्सेस दिए गए हैं बुद्धा के द्वारा, उनको, उनका एक्सप्लेनेशन भी है, ये स्कॉलास्टिक एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। It defines the technical terms, arrange numerically. आपको पता है कि जो अभिधम्म पिटक है कब कंपाइलेशन हुआ था, आप जाके फिर से देखें तो वो थर्ड जो बुद्धिस्ट काउंसिल है अशोका के पीरियड में, उस समय ये अभिधम्म पिटक का कंपाइलेशन हुआ था। तो आप देखें कि बुद्धा के मृत्यु के बाद, यानी कि जो महापरिनिर्वाणा है उसके बहुत सालों के बाद ये जाके ये हुआ था 250 बीसी में। तो आप समझ सकते हैं कि जो भी जो उस समय जो सूत्र पिटक होगा उसका एक्सप्लेनेशन इसमें दिया हुआ है, Philosophical एक्सप्लेनेशन है, ठीक। ये हम लोग देख लिए Philosophical एक्सप्लेनेशन है। अब देखते हैं कि टू डिफरेंट अभिधम्मा पिटकाज कौन कौन से हैं। तो पहला है जो कि थेरावाडियंस के द्वारा कंपाइल किया गया और जो दूसरा है वो श्रावस्ती वाडियंस के द्वारा कंपाइल किया गया। जो कंपाइल किया गया है थेरावाडियंस के द्वारा उसे हम लोग बोलते हैं धर्म संघन संघंस और या फिर बोलते हैं इनुमरेशन और अल्टीमेट एलिमेंट। और जो दूसरा है जो श्रावस्ती वाडियंस के द्वारा कंपाइलेशन किया गया उसको बोलेंगे जनना प्रस्थाना या बोलेंगे एस्टैब्लिशमेंट ऑफ नॉलेज या नोन एज काया सूत्रा, ठीक है। ये अभिधम्म पिटका का ही दो कंपाइलेशन है। तो आप याद रखें सिर्फ इतना कि अभिधम, अभिधम्म जो पिटकाज है उसको दो पर दो कंपाइलेशन है उसका, एक जो थेरावाडियंस के द्वारा किया गया, दूसरा है श्रावस्ती वाडियंस के द्वारा किया गया है। यहाँ पर एक और फैक्ट है कि महायान सेक्ट के जो सेजेज हैं उनके कुछ नाम हैं महायान, जैसे कि नागार्जुन और जो असंगा है, ये दो सेज हैं और ये किससे रिलेटेड है, महायान सेक्ट से। त्रिपिटका के अलावा भी Buddhism में और भी मतलब ग्रंथ हैं। एक है तंत्राज का ग्रंथ, ठीक है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि तंत्राज को भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिला है Buddhism में। These are the most historic esoteric of the canonical text, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं फ्रॉम द परानिर्वाणा, जो कि मृत्यु के बाद से लेकर जो कि 1197 यानी नालंदा का जो विकास हुआ, ठीक है, वहाँ तक जो देखा जाए तो जो ग्रेट Buddhism है, है ना, उसमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ।
और डेवलपमेंट होने के साथ साथ जो तीन जो प्रमुख सेक्ट निकल कर आए वो हैं हीनयान, महायान और वज्रयान। इनको हम डिटेल से अभी देख लेते हैं कि हीनयान, महायान और वज्रयान क्या-क्या है। तो हीनयान का मतलब होता है लिटिल या लेसर व्हीकल या लेस लोअर वे, ठीक है। इन्हें हीनयान महायान के द्वारा कहा गया था, जो भी महायानिस्ट थे। आपको पता है कि हीनयान और महायान में जो दो पार्ट में डिवाइड कब हुआ, तो ये कनिष्का के दौर में, ठीक है। अब यहाँ पर जो है महायानिस्ट इनको बोलते हैं हीनयान या लेसर व्हीकल और लिटिल व्हीकल व्हीकल। ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ ये फोकस करते हैं अपने आप पे के सेल साल्वेशन पर, किसी दूसरे के लिए नहीं, अपने खुद की साल्वेशन पर ये फोकस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, it is so called by the Mahayanist because it teaches the attainment of salvation for one self alone, ठीक है। Its spiritual ideal is embodied in the austere figure of the Arahant. यहाँ पे जो इनके मेन आइडल कौन है, अरहंत हैं। और अरहंत कौन होते हैं, जो कि जिनके अंदर की इच्छाएं, जो कार्विंग्स हैं वो समाप्त हो चुकी हैं और वो बहुत ज़्यादा जो है, वो मुश्किल की ज़िंदगी जीते हैं, मुश्किल के यानी कठिन जीवन जीते हैं, इतनी ज़्यादा वो डिसिप्लिन में अपने जीवन जीते हैं, उन्हें अरहंत बोला जाता है। A person in whom all carvings carving is extinct and who will no more be reborn, जो कि अब उनको रीबर्थ या रीबॉर्न के चक्कर में नहीं पड़ना पड़ेगा, उन्हें अरहंत बोला जाता है हीनयान में। और ये इनके एक आइडल हैं हीनयान के। Hinayana insist upon the necessity of the monastic life, क्योंकि ये देखें ऑस्ट जो ऑस्ट्री जो फिगर है, तो यहाँ पर ये मोनेस्टिक लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा जोर देंगे, यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करके आप सल्वेशन प्राप्त कर सकते हैं, निर्वाणा प्राप्त कर सकते हैं। With which it tends to identify the spiritual life all together, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं महायान यानी कि ग्रेटर व्हीकल, ठीक है, या greater way. It is so called because, ये ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो टीच करता है ये किसकी बात करता है, साल्वेशन ऑफ ऑल, जबकि वो सिर्फ एलोन की बात करता था हीनयान। ये जो है यहाँ पर इनके जो आइडल फिगर हैं वो कौन है, वो बोधिसत्वा। और बोधिसत्वा किनको बोला जाता है, तो हु प्रैक्टिसेस द सिक्स और टेन परफेक्शन यानी परमिता। ये परमिताज भी पूछा गया था 2020 के prelims में कि परमिताज क्या है। तो हु प्रैक्टिसिंग द सिक्स और ten perfection paramita throughout throughout thousands of life, है ना, अपने हजारों जीवन से ये सिक्स परफेक्शंस जो परमिताज है उसको प्रैक्टिस करते आ रहे हैं। और जो aspire to the attainment attainment of Buddhahood, और जिनका एस्पिरेशन क्या है कि बुद्धाहुड को अटेन करना, for the sake of all sentient beings, है ना, जो भी जिनके अंदर जो सेंसेस हैं उन बीइंग्स के लिए ये अटेंड करना चाहते हैं बुद्धाहुड, और उनको मदद करना चाहते हैं निर्वाणा की ओर ले जाने में, उनको कहेंगे बोधिसत्व, महायान में कहा गया है, ठीक है।
इन द महायान अरहंतशिप क्या होता है महायान में आप देखें तो अरहंतशिप कोई हाईएस्ट अचीवमेंट नहीं है महायान के अकॉर्डिंग, लेकिन हीनयान के अकॉर्डिंग है। तो अरहंतशिप जो है महायान के अकॉर्डिंग कोई हाईएस्ट अचीवमेंट नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ only a stage of the path है। ठीक है, जो पाथ निर्वाणा की तरफ जो आपका पाथ है उसका एक पड़ाव है, एक स्टेज है। द ट्रू गोल इज, इनके लिए ट्रू गोल क्या है, बुद्धाहुड को प्राप्त करना, सुप्रीम बुद्धाहुड। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि बुद्धा जो है महायान में बुद्धा को सिर्फ और सिर्फ एक इनलाइटिंग बीइंग के तरफ तरह ही नहीं देखा जाता, बल्कि उन्हें ट्रूथ इटसेल्फ, वो ही सच्चाई है, इसके इस नज़रिए से देखा जाता है। और वही जो ये यूनिवर्स के पीछे की जो सच्चाई है उसके पीछे बुद्धा है। ठीक है, यहाँ पर त्रिकाया की बात की गई है, थ्री बॉडीज। त्रिकाया क्या क्या है Buddhism में वह हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले है धर्मकाया, ठीक है, बॉडी ऑफ ट्रुथ जिसको बोलते हैं। दूसरा है संभोग काया, इसे बोलते हैं बॉडी ऑफ रेसिप्रोकल इंजॉयमेंट। और जो तीसरा है द निर्-, निर्माण काया, निर्माण काया नहीं कि क्रिएटेड बॉडी। तो ये तीन काया भी Buddhism में है, याद रखिएगा, कभी-कभी पूछ सकता है, अभी तक तो नहीं पूछा है। अब और टर्मोलॉजी है अमिताभ। अमिताभ किसे कहा जाता है? तो बुद्धा ऑफ इन्फिनाइट लाइट, उन्हें अमिताभ के नाम से संबोधन किया जाता है। मंजूश्री, मंजूश्री कौन है? तो बोधिसत्वा ऑफ विजडम, उनको मंजूश्री कहा जाता है। अवलोकितेश्वरा, ये है Bodhisattva of compassion and love. And the fourth one is the Vajrapani, जो है बोधिसत्वा ऑफ पावर। ठीक है, इनके जो हाथ में होता है वो थंडरबोल्ट होता है। आर्किटेक्चर जब हम पढ़ें, पढ़ेंगे Buddhism से रिलेटेड, बुद्धिस्ट से रिलेटेड आर्किटेक्चर, जो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर है उसमें हम देखेंगे बहुत सारे जगहों पर जो अवलोकितेश्वरा, जो वज्रपाणि, मंजूश्री, ये बोधिसत्वा के स्कल्पचर मिले हैं। In the field of philosophy of Mahayana is represented by two great school. दो ग्रेट स्कूल के द्वारा इनकी philosophy को रिप्रेजेंट किया जाता है। जो पहला है वो मध्यमिकास, और इन्हें किन्होंने दिया था? तो ये नागार्जुना ने दिया था। मैंने आगे बताया कि दो, दो प्रमुख से, सेज हैं, कौन है ये महायान के? पहला है नागार्जुन जिन्होंने मध्यमिकास दिया, और जो दूसरा है असंगा जो कि बात करते हैं योग योगाचारिन्स के बारे में, ठीक है। तो टू ग्रेट स्कूल योगाचारिन्स और माध्यमिकाज, जिन माध्यमिकाज नागार्जुन के द्वारा स्कूल दिया गया, स्कूल ऑफ थॉट, और जो द योगाचारिन्स है वो असंगा के द्वारा, और ये दोनों सेज किसके हैं, महायान से रिलेटेड हैं। Third one is the Vajrayana, ठीक है। और वज्रयान को क्या बोला जाता है, डायमंड व्हीकल भी बोला जाता है या अंडमैंटायर वे भी बोला जाता है, ठीक है। वो ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो बात, बात बोलते हैं कि इमीडिएट आपको सल्वाई-, साल्वेशन मिल सकता है, इमीडिएट, ठीक है। जैसे कि जो थंडर बोल्ट होता है, जो वज्रपात होता है, वो इररेसिस्टेबल होता है, उसको कोई रोक नहीं सकता, है ना, वो इमीडिएट वो कॉज होता है, ठीक है। उसी तरह जो साल्वेशन भी है वो भी इमीडिएटली मिल सकता है by the annihilation of all obstacles to the attainment, attainment of Buddhahood, ठीक है। तो ये याद रखें। It is yogic and magical in character. कौन? वज्रयान के बारे में बात की जा रही है। और इनके जो आइडल हैं वो कौन है? सिद्धा। जो हमने देखा था हीनयान में उनके आइडल थे अरहंत, जो हमने महायान में देखा वहाँ पे बोधिसत्वा, और वज्रयान में हम देखते रहे, देख रहे हैं सिद्धाज। अब ये सिद्धा कौन है? तो a man who is so much in harmony with the cosmos, यानी कॉस्मोस का मतलब होता है ऑर्डरली यूनिवर्स, ठीक है। तो इतने ज़्यादा उस कॉस-, ऑर्डर, ऑर्डरली जो यूनिवर्स हैं, कॉस्मोस हैं, उनके हारमोनी में है कि वो टोटली फ्री हो चुके हैं। उनको जो बाहर की दुनिया और अंदर की दुनिया को वो अ-, अपने तरीके से मैनिपुलेट कर सकते हैं, ठीक है। उनको बाहरी और इनसाइड की दुनिया ये दोनों पर कंट्रोल है। It aims at the realization of शून्यता, ये भी शून्यता की बात करता है, यानी कि वाइडनेस की बात करता है, ठीक है। तो इसलिए हम देखते हैं कि प्रिंसिपल में, प्रिंसिपली जो है वो महायान और वज्रयान में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ उनके मेथड में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। तो ये हो गया वज्रयान। अब स्पिरिचुअल लाइफ की बात की जाए तो स्पिरिचुअल लाइफ में हम देखते हैं कि हम क्या-क्या पढ़ते हैं। तो एट फोल्ड पाथ पढ़ते हैं, एट नोबल जो कि नोबल एट फोल्ड पाथ है। उसके बाद फिर हम लोग क्या पढ़ते हैं, जो कि पाथ ऑफ टेन परफेक्शन या टेन स्टेजेज है, ये भी है Buddhism में। सेवन स्टेजेज ऑफ प्यूरिफिकेशन भी Buddhism में है। उसके बाद थर्टीन अबोड्स यानी कि बिहाराज भी है, और फिफ्टी टू यनाज एंड सो ऑन, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन इसे आप याद रखें कि टेन स्टेजेज है, सेवन स्टेजेज ऑफ प्यूरिफिकेशन है। अगर पूछ दिया कि सेवन स्टेजेज ऑफ प्यूरिफिकेशन किस में है, jainism में है या बुद्ध, Buddhism में है या दोनों में है, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं वहाँ पर, तो ये याद रखें, ठीक है। यहाँ पर एक और है Buddhism में थ्री ट्रेनिंग्स या त्रिशिक्षा की भी बात की गई है। वो कौन-कौन से हैं? पहला है मोरालिटी यानी कि शीला, ठीक है। दूसरा है मेडिटेशन यानी कि समाधि, और तीसरा है विजडम यानी कि प्रजना, ठीक है।
फोर मेजर नोबेल पाथ, जो नोबेल ट्रूथ है, इसके बारे में तो आपको लोगों ने बहुत पढ़ा होगा, जानते भी होंगे। ये कौन कौन से हैं? जो पहला है दुख, यानी कि ट्रूथ ऑफ सफरिंग। दूसरा है समुदया, यानी कि truth of origin of suffering, ठीक है। और तीसरा है the truth of cessation of suffering, यानी कि निरोधा। और जो चौथा है मगा, यानी कि there is a path to the cessation of suffering, ठीक है। तो there is a suffering, there is a origin of suffering, जिसे हम लोग बोलेंगे समुदाय, and there is a cessation of suffering, यानी उसे हम लोग बोलेंगे निरोध, और there is a part that leads to the cessation of suffering, उसे बोलेंगे मग्गा, ठीक है। फिर, फिर आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा नोबेल एट फोल्ड पाथ, ठीक है। नोबेल एट फोल्ड पाथ में कौन कौन से हैं? राइट स्पीच, यानी कि जो सम्यक जो आपका कार्य व्यवहार है, जो कार्य है उसे बोलेंगे, सॉरी यहाँ पे जो स्पीच है वो राइट स्पीच यानी कि सम्यक वाक्य, राइट एक्शन यानी कि सम्यक जो आपके एक्टिविटी है, ठीक है, जो व्यवहार है, सम्यक एक्शन, राइट लिवलीहुड यानी सम्यक लिवलीहुड यानी कि आ, क्या बोलते हैं लिवलीहुड को हिंदी में, वो ज-, आ, जो जीविका है यानी कि सम्यक जीविका। नेक्स्ट है right effort and the cultivating of self control, right mindfulness, right meditation यानी कि सम्यक समाधि, और राइट थॉट यानी कि सम्यक विचार, और राइट नॉलेज यानी कि सम्यक ज्ञान, ठीक है। तो ये एट फोल्ड पाथ हैं जिसके थ्रू आप साल्वेशन की ओर जा सकते हैं। अब आप देखें कि ये एट हो गया ये, और फोर नोबेल ट्रूथ हो गया, ये दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो बारह होते हैं, और यही बारह लिंक्स हमने पहले बताया, यानी कि जो बेसिक डॉक्ट्रीन है, ठीक है, कंडीशन को प्रोडक्शन, ये ट्वेल्व लिंक्स हमने आपको बताया था और ट्वेल्व रिवर्स लिंक बताया था। इन्हीं का पार्ट, इन्हीं से ये एट फोल्ड पाथ और जो टू, जो फोर नोबेल ट्रूथ हैं वो निकल कर आए हुए हैं। तो ये आप बेसिक्स अपनी अंडरस्टैंडिंग में रखें। फिर है महायान जो है वो सिक्स परफेक्शन में बिलीव करते हैं, या सिक्स परफेक्शन या उसको परमिताज भी बोलते हैं, ठीक है। पहले भी हमने परमिताज के बारे में डिस्कस किया कि जो बोधिसत्व हैं वो परमिताज प्रैक्टिस करते हैं। वो कौन-कौन से हैं सिक्स परफेक्शन? वो है, पहला है दान यानी कि जेनरोसिटी, शील यानी कि वर्चू, मोरालिटी और डिसिप्लिन, शांति, पेशेंस या टॉलरेंस, वीर्य यानी कि एनर्जी, डिलीजेंस या विगर, ध्यान और प्रजना यानी कि विजडम। ये सिक्स प्रमिति, प्रमिताज हैं यानी कि सिक्स परफेक्शंस हैं। इन्हें प्रैक्टिस करते हैं कौन? बोधिसत्व। और बोधिसत्व किन के आइडल है? महायान से, यानी कि ये महायान से रिलेटेड है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है प्रोमिनेंट डिसाइपल कौन-कौन हुए हैं बुद्धा के? तो सबसे पहले सरीपुत्ता, ये चीफ डिसाइपल थे। फिर है महामोगलाना, और ये भी चीफ डिसाइपल रहे हैं बुद्धा के। थर्ड है आनंद, बहुत ज़्यादा फेमस डिसाइपल हैं, और महाकश्यपा, फिर है पूर्ण मैत्रेयाणी पुत्र, फिर है अनिरुद्ध, राहुल उनका जो बेटा था, फिर है कत्याना, उपाली और अनंत पिंड पिंडका, सुभूति और जीवका। ये जो बारह डिसाइपल्स इनके मेन डिसाइपल हैं, मेजर डिसाइपल्स हैं, इन्हें एक बार आप नज़रों से गुजार लें। और एक एट लास्ट, ठीक है, बुद्धा प्रेजेंट में बुद्धा को बुद्धा बोला गया, ठीक है। जो फ्यूचर बुद्धा हैं उनको बोला गया मैत्रेय, ठीक है। हमारा जो चैनल है MAITREY EDUCATION के नाम से, ये फ्यूचर बुद्धा हैं, यानी कि बुद्धा एट टू कम। इस पर भी क्वेश्चन 2018 prelims में पूछा गया है कि बुद्धा एट टू कम उनको क्या कहा जाता है, तो ये मैत्रेय। और जो पास्ट बुद्धा हैं उस उन्हें बोला जाता है कस्प बुद्धा, ठीक है, तो ये पास्ट बुद्धा हैं, ठीक। तो ये रहा Buddhism से रिलेटेड लेक्चर। होप कि आपको लेक्चर काफ़ी पसंद आया हो। और ये मेरा दावा ही नहीं, बिल्कुल पूर्ण विश्वास है कि इससे क्वेश्चन कहीं बाहर नहीं जाने वाला, अगर जो भी डायरेक्टली बुद्धिस्ट से रिलेटेड आया है। आर्किटेक्चर की बात नहीं कर रहा हूँ, Buddhism में उनकी डॉक्ट्रिन से रिलेटेड और उनके लाइफ इवेंट से रिलेटेड, ठीक है। तो यहीं से क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ये जो हमने लेक्चर प्रिपेयर किया है वो A.L. Basham को रेफर करके किया गया है। और मैंने यूट्यूब तो बहुत ढूंढने की कोशिश की कि कहीं पे A.L. Basham की कोई एक्सप्लेनेशन है कि नहीं, कहीं भी नहीं है। शायद ये यूट्यूब पर पहला होगा जो कि A.L. Basham का एक्सप्लेनेशन इस रूप में आपके सामने अवेलेबल है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। Thank you.